नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 16 अगस्त 2022। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, आज न्यूज़पेपर तो राजस्थान का एडिशन तो प्रिंट होगा नहीं, ठीक है, बाकी और आपके यहाँ पर एडिशन जो आ गया हो तो प्लीज़ आप मुझे टेलीग्राम कर दो, ठीक है, seven three five seven six double zero eight five four पे, जिससे कि फिर मैं आपका न्यूज़ का जो पोर्शन है वो भी कवर कर पाऊँ, ठीक है। editorial तो फिर भी मैंने कैसे जैसे करके ढूंढ लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आती editorial में तो, पर न्यूज़ में थोड़ा इश्यू आता है, तो आप मुझे PDF शेयर कर देना जो भी आपका एडिशन आता हो आउट ऑफ राजस्थान, ठीक है। नंबर मैंने आपको बता दिया seven three five seven six double zero eight five four. So देख लेते हैं आज हमारे पास में जो इश्यूज़ हैं उनको। सबसे पहला इशू तो देखो, सी राजा मोहन जी का लिखा हुआ आर्टिकल है कि कैसे हम एक Vikasit Bharat की तरफ बढ़ सकते हैं और उसके लिए कैसा हमारा डिप्लोमेटिक अप्रोच होना चाहिए, जानते हैं इसको डिटेल में। देखो, 75 साल कंप्लीट हो गए, सेवेंटी सिक्स्थ इंडिपेंडेंस डे कल हमने ऑब्जर्व कर लिया। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने कल स्पीच देते टाइम पे Vikasit Bharat 2047 तक का टारगेट फिक्स किया है कि जिस टाइम पे हम इंडिपेंडेंस के 100 साल हम कंप्लीट कर लेंगे, बोला उस दिन हम एक विकसित डेवलप्ड नेशन बने तो बोला ठीक रहेगा। तो कुल मिलाकर के हमें इसके लिए फॉरेन पॉलिसी में भी चेंजेस लाने की ज़रूरत होगी, क्योंकि हम जिस राइटर का आर्टिकल पढ़ रहे हैं वो आर्टिकल है ही फॉरेन रिलेशंस एक्सपर्ट, ठीक है। तो इनके हिसाब से ये कहना है कि हमें जो है वो कुछ ना कुछ माइंडसेट चेंज करना ज़रूरी है, क्योंकि 75 साल पहले जब हम इंडिपेंडेंट हुए थे उस टाइम पे नए नए कंट्री थे, गुलामी की चंगुल से बाहर निकले थे और ग्लोबलाइजेशन के नेगेटिव इम्पैक्ट का नुकसान ऑलरेडी हम उठा चुके थे, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड करने के लिए आई थी, बना दिया था हमें गुलाम। तो ऐसी परिस्थितियों में जब हम हमने हमारी शुरुआत की थी आज के 75 साल पहले, वो थी डरी हुई, कहीं ना कहीं हम अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे। हमने एक टारगेट लिया था, एक डरे, हमने एक टारगेट लिया था डेवलपिंग नेशन के तौर पे कि हमें आगे चलना है। डेवलप्ड नेशन का तो हम उस टाइम पे कुछ सोच भी नहीं सकते थे, खैर, क्योंकि परिस्थिति ऐसी थी, गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी, पता नहीं कितनी प्रॉब्लम थी जो आज भी मोर और लेस है, पर हाँ बहुत हद तक हम बाहर भी निकल चुके हैं उन परिस्थितियों से। तो कुल मिलाकर के डेवलपिंग नेशन के लिए जो हमने फॉरेन पॉलिसी तैयार की थी, जो गाइडिंग प्रिंसिपल्स हमारे थे, उनको हमें थोड़ा चेंज करना होगा, क्योंकि अब हमारा टारगेट है डेवलप्ड नेशन के तौर पे इमर्ज होकर के आना। तो कुल मिलाकर के आज अगर हम बॉटम से टॉप की तरफ मूव करना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमें अपना अप्रोच तो चेंज करना पड़ेगा। इसी के लिए राइटर जो है वो बात कर रहे हैं कि हमें हमारी जो एंडिवर्स हैं, जो हमारे टारगेट्स हैं, उनको हमें अच्छे से समझना होगा। इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखना होगा कि इंडिया कहाँ ले जाना चाहते हैं हम। आज हम साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी के लगभग हो चुके हैं, तो हम इसको और राइज करें जिससे कि और हमारा इकोनॉमिकल बेस वॉल्यूम राइज हो।
एक्सटर्नल कंडीशन जो आज के टाइम पे बन रही है बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल है, चारों तरफ से खींचातान चल रही है, पर इंडिया बहुत हद तक सोच समझ करके आगे चलने में सक्सेसफुल हो पा रहा है। रीजनल चैलेंजेस पाकिस्तान के साथ में, चाइना के साथ में, क्या अभी तक भी हमारे इश्यू सॉर्ट आउट हो पा रहे हैं? नो। ग्लोबल हायरार्की की बात करें तो हम चाहते हैं मल्टीलेटरल सिस्टम, जबकि यूएसए ने अपनी तरफ से अपनी हेजेमोनी पहले से इस्टेब्लिश कर रखी है और चाइना अपना अपने आप को एशिया में इकलौता हेजेमन स्टैब्लिश करना चाहता है, जो कि इंडिया के लिए बिल्कुल गवारा नहीं है। तो कुल मिलाकर के ये सारे टारगेट्स हैं, ये सारे चैलेंजेस हैं, इनको हमें देख करके आगे चलना होगा। देखो, इसमें कोई डाउट नहीं है कि इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने वाला आने वाले कुछ समय में। वैसे परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से देखा जाए तो ऑलरेडी तीसरे नंबर पे है, number one US, number two China, number three India. पर एब्सोल्यूट टर्म्स में देखा जाए तो इंडिया अभी भी छठे नंबर पर है, जो कि ज़्यादा पीछे नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में बाकियों से केवल दो को छोड़कर, यूएस और चाइना को छोड़ दो, एक की 20 ट्रिलियन डॉलर के लगभग इकोनॉमी है यूएस की और चाइना की लगभग 13-14 ट्रिलियन डॉलर की है ना। तो हमारी इकोनॉमी 3.5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है, तो वो राइज कर रही है, ऐसा नहीं कि रुकी हुई है, क्योंकि ग्रोथ रेट बड़ी इकोनॉमीज में सबसे अच्छी इंडिया की है, ठीक है। ये जो टॉप 7, टॉप 8 या टॉप 10 इकोनॉमीज की बात करें तो उनमें ग्रोथ रेट इंडिया की सबसे बढ़िया है, ओके। अगर वर्ल्ड में एब्सोल्यूट टर्म्स की भी बात हम करें तो कुल मिलाकर के इंडिया टॉप थर्ड इकोनॉमी बन जाएगा। इसके लिए हमें देखो हमारी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल जो हमारी एंगेजमेंट है उसको हमें डाइवर्सिफाई और इसको हमें स्टेबलाइज करना होगा। डोमेस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सोशल जस्टिस, धर्म, जात, सेक्स, इनके नाम पर कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, हर किसी को पूरी जितना वो डिज़र्व करते हैं उनको कॉपरेशन मिले जिससे कि वो अपने आप को एक्सप्लोर कर सके। इंटरनल यूनिटी, ऐसा नहीं होना चाहिए कि डिवीज़न देखने को मिल रहा है, एक दूसरे के बाल नोचने में लगे हुए हैं लोग, चाहे राजनीति के नाम पे करें या फिर कोई भी अपने कहते ना कि वेस्टेड इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए करे, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। रीजनलिज्म इतना ज़्यादा हावी नहीं होना चाहिए जो कि नेशनल यूनिटी के लिए नुकसानदायक हो जाए। तीसरा, इकोनॉमिक मॉडर्नाइजेशन, हमें और ज़्यादा हमारी इकोनॉमी को ओपन करने की ज़रूरत है, और ज़्यादा हमें अपग्रेड करने की ज़रूरत है। इसके अलावा पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन जो रेजिलिएंट बनते चले जाएंगे तो डेमोक्रेटिक मैनर में हम प्रोग्रेस करेंगे, तो जो बंदा वाकई में परफॉर्म करेगा उसको उसका रिजल्ट और उसका रिवॉर्ड उसको डेफिनेटली मिलेगा। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी का तो देखो इसके लिए यूज़ करना ही है। तो कुल मिलाकर के ये चार पाँच हमारे पास में अलग अलग स्पेयर्स हैं, इन सारे स्पेयर्स को इंक्लूसिव मैनर में टैकल करने की ज़रूरत है। तो कुल मिलाकर के राइटर बोलना चाह रहे हैं कि तीन मेजर फॉरेन पॉलिसी टास्क हैं हमारे पास में, जिससे कि हम एक विकसित भारत बना सकते हैं हमारे देश को। तो कुल मिलाकर के जो परिस्थितियां इंडिपेंडेंस के टाइम पे हमने देखी थी कि हम पार्टीशन से निकले, डिवीज़न से निकलने के बाद में हमें डर था कि कहीं वाकई में और डिवीज़न ना हो जाए, उसी चीज़ को लेकर के हमने बहुत ज़्यादा सोच समझ करके कदम रखे, पर आज की परिस्थितियां बिल्कुल डिफरेंट है। वो बात ठीक है कि पार्टीशन से लेकर अभी तक हम नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर पाकिस्तान के साथ जो बॉर्डर शेयर करते हैं वहाँ पर अभी भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रही है, पर ऐसी परिस्थितियों में भी हमारी तरफ से पूरी कोशिशें की गई है। पिछले तीन दशकों में, पिछले तीस सालों से अलग अलग प्राइम मिनिस्टर, चाहे कोई सी भी पॉलिटिकल पार्टी के हों, वो उन्होंने पूरी कोशिश की है कि पाकिस्तान के साथ में प्रोडक्टिव एंगेजमेंट हो, पर वो बात ठीक है कि पाकिस्तान ने हमेशा हर बार धोखा दिया है। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें जो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर है जिससे हम पाकिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, तो वहाँ पर हम क्या करें? सबसे पहला काम तो ये करने की ज़रूरत है कि हमें एक वहाँ पर डेटरेंस ही बनाए रखना है, क्योंकि पाकिस्तान पे आंख मूंद के विश्वास नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ से कभी भी डीप स्टेट जो है, वहाँ का जो अंदर बैठा हुआ गहरा राज्य है जो कि एक्चुअल में लोगों के हाथों में नहीं है, क्योंकि डेमोक्रेसी का तो नाम है, चलता कहीं और से है, तो वो जो डीप स्टेट है जिसको रॉग स्टेट भी बोला जाता है, जो बिल्कुल चेंज नहीं करना चाहता अपना स्टैंड, चाहे पूरी दुनिया में कितनी मिट्टी पलीद हो जाए उनकी, तो ऐसे में उसको डेटर करना ज़रूरी है कि कहीं वो अटैक ना कर दे। दूसरी तरफ अगर देखें तो पाकिस्तान देखो प्रोडक्टिव रिलेशनशिप के लिए पता नहीं कब तैयार होगा कब नहीं तैयार होगा, इसके लिए हम इंतज़ार भी नहीं कर सकते। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें तो हमारी तरफ से कोशिशें पूरी करनी चाहिए कि जिस तरीके से ईस्टर्न साइड में बांग्लादेश के साथ में हमारी बॉर्डर डिस्प्यूट्स को हमने सेटल किया, वो एफर्ट्स हम पाकिस्तान के साथ भी करें। कुल मिलाकर के कि पाकिस्तान हम पे अटैक करे तो वो हज़ार बार सोचे, और दूसरा पाकिस्तान के साथ एंगेज करने के लिए हमें प्रोडक्टिव माहौल बनाने की भी कोशिश करनी चाहिए। बेशक हमें बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान ने तो देखो कश्मीर का मुद्दा इतना हाईलाइट कर दिया, आर्टिकल 370 को री इंट्रोड्यूस करेगा इंडिया, तब जाकर के हम बात करेंगे, ऐसे ऐसे बातें जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल दूर दूर तक दिखाई देती नहीं है। इसके अलावा पार्टीशन के बाद में देखें तो पार्टीशन जब हुआ था ना तो इंडिया बड़ा वीक पड़ गया था। ब्रिटिश राज की जो सबसे गंदी लेगेसी हमें मिली थी वो थी डिवीज़न, और इस डिवीज़न का फ़ायदा कहीं ना कहीं चाइना ने भी उठाया है। ठीक है, आज अगर चाइना की बात करें तो चाइना ने तो खुद को कंसोलिडेट किया है पिछले सत्तर पिचहत्तर सालों में, जबकि इंडिया ने बहुत ज़्यादा मुश्किलों से अपने आप को मेंटेन किया है। बेशक हमारी डेमोक्रेसी सक्सेसफुल कंसिडर हुई है, कारण कि हमारा जो एक था ना, जब इंडिपेंडेंट हुए थे तो बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये कहना था कि इंडिया का बाल्कनाइजेशन हो जाएगा, यूगोस्लाविया की तरह डिवाइड हो जाएगा। आज जो एड्रियाटिक सी के आसपास में मेडिटेरेनियन सी का ही एक्सटेंशन है एड्रियाटिक सी, जहां पर आप देखोगे कि पता नहीं छोटे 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 इतने ज़्यादा कंट्रीज बन चुके हैं, वहां पर एक कंट्री हुआ करता था यूगोस्लाविया। तो बोला ऐसा ही कुछ इंडिया का हो जाएगा, नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात है ये, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पर हमारी हमारी इकोनॉमिक कंडीशन भी बहुत बिगड़ चुकी थी। देखो ये तो कुल मिलाकर के बात ये था कि इंडिया पर बहुत ज़्यादा डाउट किए गए थे, पर फिर भी इंडिया ने अपनी तरफ से अपनी पकड़ को बिल्कुल कम नहीं होने दिया। फिर बात आती है रीजनल प्रीमेसी की। देखो अगर साउथ एशिया की बात की जाए तो मोर और लेस अभी तक सक्सेसफुल डेमोक्रेसी की बात की जाए तो इंडिया की डेमोक्रेसी सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल है साउथ एशिया की अगर हम बात करें तो। ठीक है, तो कुल मिलाकर के हम केवल आशा पर हाथ पे हाथ धर के केवल आशा करें कि हाँ जी बहुत बढ़िया हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। हमें हमें खुद से अपनी तरफ से भी एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत है। इसके लिए देखो पिछले कुछ सालों की अगर बात करें तो हमने कनेक्टिविटी, ट्रेड और सिक्योरिटी पार्टनरशिप को एक्सटेंड करने की बात की है, जिसमें नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी जो थी उस पर हम लगातार काम कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर बात करें तो रीजनल स्ट्रेंथ को देखें या trans regional institution, for example South Asia की बात करें, सार्क हो, बिम्स्टेक हो, इन पे हम लगातार हमारी एंगेजमेंट कर रहे हैं। तो उसी का रिजल्ट ये है कि हम कहीं ना कहीं अपने आप को, हमारी जो इन्फ्लुएंस है वो बहुत हद तक बनी हुई है। दूसरी चीज़ अगर देखें इसके आगे तो इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन चुका है, आई मीन पीपीपी में है तो, और हम चाहते हैं कि एब्सोल्यूट टर्म में भी बने, हम अपने आप को डेवलप करें। तो उस केस में हमें हमारी इमीडिएट नेबरहुड उनके साथ एंगेज करना होगा, extensive neighbourhood that means Central Asian countries के साथ एंगेज करना होगा अच्छे से, और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ जो एंगेजमेंट आसियान के साथ में उसको और ज़्यादा डीप बनाने की ज़रूरत है। इसके अलावा Africa, Latin America, Oceania that means Pacific Ocean में लोकेटेड जो भी छोटे मोटे आइलैंड कंट्रीज़ हैं उनके साथ में हमारी एंगेजमेंट प्रॉपर हो। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो पिछले कुछ सालों में ये एफर्ट्स किए जा रहे हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये तो हो गया इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में, ठीक है, मतलब इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में इंडिया क्या कर सकता है, क्या करना चाहिए और क्या किया है, तो पहला पॉइंट हो गया ये। अब दूसरे पॉइंट की अगर बात करें तो देखो चाइना और इंडिया दोनों के बीच में पावर गैप बहुत ज़्यादा है। ये आपको पता है कि जिस तरीके से चाइना ने अपने आप को इकोनॉमिकली एडवांसमेंट की तरफ लेकर के गया चाइना, प्लस मिलिट्री भी अपनी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर ली है। तो उस चीज़ में आप देखो कि जब इंडिया के टुकड़े हुए थे उस उसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट चाइना को मिला, क्योंकि हमने तो टुकड़े होने के बाद में दोनों तरफ से ईस्ट और वेस्ट फ्रंटियर से लगातार 20-25 सालों तक तो पहले लड़ाई लड़ी, वेस्ट फ्रंटियर अभी भी हमारे साथ में एंगेज कर रहा है लड़ाई में, जबकि चाइना ने खुद को कंसोलिडेट किया उस टाइम पर, ना कोई बॉर्डर डिस्प्यूट रहा, क्योंकि इंडिया तो पीसफुली चल रहा था, अपने आइडियल्स पे चल रहा था, तो ऐसी परिस्थितियों में चाइना को एग्रेशन दिखाने वाला कोई कंट्री था ही नहीं, और ऐसे में फिर चाइना ने अपनी खुद की प्रोग्रेस इंश्योर कर ली। कुल मिलाकर के जहां हम डिवीजन के या पार्टीशन के घावों को मरहम लगा रहे थे, वहीं पर चाइना ने अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर लिया जब 1949 में वहां पर कम्युनिस्ट रिजीम आ गया था उसके बाद से। और आज तक आप देख सकते हो कि चाइना जो है वो लगातार अपना रोल प्ले कर रहा है, जिसमें उसने इस डिवीजन की वजह से जो हेट्रेड क्रिएट हुई इंडिया पाकिस्तान के बीच में, उसको हार्नेस किया, पाकिस्तान को यूटिलाइज कर रहा है। आज आज पाकिस्तान को हवा कौन देता है? ज़्यादा चाइना देता है, यूएस इतना इतनी हवा नहीं देता है। क्यों? यूएसए का इंटरेस्ट था अफगानिस्तान तक, वहां से वो जा चुका है। तो ऐसी परिस्थिति में जा चुका है का मतलब कम इंटरेस्ट है।
इसके अलावा चाइना जो है वो इंडिया को कंटेन करने के लिए एक तरीके से जो वेस्टर्न फ्रंटियर है उसको भी अपनी तरफ से वल्नरेबल बनाए रखना चाहता है। तो ऐसे में, और इसका सीधा सीधा एग्जांपल अभी देख लो, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्या हुआ, दो बार इंडिया और यूएस की तरफ से रेजोल्यूशन लाया जाता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंडर में 1267 कमेटी जो सैंक्शंस कमेटी है जिसमें ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर किए जाते हैं, उसमें दो इंडिविजुअल्स का नाम, एक तो मक्की और एक दूसरा ये असगर असगर करके जो था, ठीक है, जैश मोहम्मद का लीडर, उसका डेप्यूटी लीडर। तो इन दोनों को आप देखो कि जब इंटरनेशनल और टेररिस्ट डिक्लेयर करने की बात आई तो चाइना ने वहां पर एब्सटेन कर दिया, टेक्निकल होल्ड पे डाल दिया, ड्यूअल स्टैंडर्ड। इंडिया ने क्रिटिसाइज भी किया है कि बोले चाइना एक तरीके से तो टेररिज्म को रोकने की बात करता है और दूसरी तरफ टेररिस्ट को वहां पर इंटरनेशनल या ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर करने से मना करता है। इसके आगे अगर देखें चाइना की तरफ से, तो चाइना देखो, चाइना के लिए हमारे दिमाग में कभी भी ऐसा गलत भाव कभी था नहीं पहले, ठीक है। नेहरू जी के टाइम की बात करें, एरिया ऑफ पीस के तौर पे हम एशिया को इमर्ज करवाना चाहते थे। फिर हमने मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर का दिमाग लगाया 1990 से लेकर अभी तक, और बीजिंग के साथ में हमारी एंगेजमेंट भी रही। पर अगर सच देखी जाए तो 1962 में चाइना ने हमें अच्छे से क्रश किया, बहुत बुरे तरीके से हराया, क्योंकि हम तैयार नहीं थे। दूसरे, इसका मतलब ये नहीं कि हम मिलिट्रीली बहुत वीक थे, इसका मतलब ये था कि हमारे जो डिप्लोमेट्स थे उन्होंने इंटरनेशनल रिलेशंस में बहुत ज़्यादा लाइटली ले लिया था और उसका नुकसान इंडिया को उठाना पड़ा था 1962 वॉर में। फिर चाइना लगातार यूनिपोलर एशिया बनाना चाहता है, जहाँ पर खुद एक अकेला इकलौता हेजेमन बनना चाहता है। इसके आगे देखा जाए चाइनीज़ मिलिट्री आज के टाइम पर मन में है जहां पर इंडियन इंडियन स्टैब्लिशमेंट का बटन दबा करके टेम्परेचर हाई कर सकता है, चाहे फिर वो 2013 में, 2014, 2017, 2020, चाइना इंडिया रिलेशंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ज़्यादा डेप्थ में हम नहीं जाएंगे। तो आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा बॉर्डर डिस्प्यूट पिछले आप देख सकते हो 7-8 सालों में या 10 सालों में हम देख चुके हैं। तो ऐसी परिस्थितियों में हम चाइना को इग्नोर करें ऐसा पॉसिबल है नहीं। तो कुल मिलाकर के चाइना के चैलेंज को भी हमें एड्रेस करके चलना है, जिसमें फ्रंटियर को तो एड्रेस करना ही है, फ्रंटियर को तो हमें सेटल रखना ही है। अब इस टाइम पे कौन सी फ्रंटियर की बात हो रही है, इस टाइम पे हम फ्रंटियर की बात करें चाइना के साथ में जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो हम शेयर करते हैं उसके साथ, क्योंकि तिब्बत जब तक था तब तक तो बफर स्टेट था, पर अब प्रोटेक्शन नहीं है हमारे पास में। इसके अलावा रीजनल पोजीशन, साउथ एशिया में हमें कोई चैलेंज कर रहा है तो साउथ एशियन कोई कंट्री नहीं कर रहा है, यहाँ पर चाइना की प्रेजेंस हमें चैलेंज कर रही है। चाहे फिर वो चाइना का जो सर्विलियंस शिप है वो चाहे हम्बनटोटा पोर्ट पे आए, चाहे ग्वादर पोर्ट का डेवलप करना हो, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के थ्रू होते हुए जाना, या फिर बांग्लादेश में इतना इन्वेस्टमेंट करना, या फिर साउथ ईस्ट एशिया से अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो म्यांमार, वहाँ पर चाइना अपनी प्रेजेंस लगातार जुंटा के थ्रू, वहाँ की जो मिलिट्री रिजीम है उसके थ्रू अपनी पकड़ बना रहा है। तो कुल मिलाकर के हमारे लिए चाइना हमारे खुद के रीजन में भी एक चैलेंज बन के निकल के आ रहा है। नेपाल में देख लो कितना ज़्यादा हमारे यहाँ पर देख सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट कर कर के और नेपाल को अपने अपने फेवर में ले रखा है अभी, ठीक है। इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को हमें स्ट्रेंथन करना है, क्योंकि हम एक्सपोर्ट करेंगे तब जाकर के हमारी इकोनॉमी एक नंबर बनेगी, और एक नंबर का मतलब नंबर तीन का जो हमारा टारगेट है वो, ठीक है, तीन नंबर इकोनॉमी हम बनाना चाहते हैं, तो ठीक है, एक्सपोर्ट मैन्युफैक्चरिंग और सा, और साथ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और जब साथ में एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन। फिर आ जाओ टेक्निकल कैपेबिलिटीज़, चाहे स्पेस हो, चाहे डिफेंस हो, चाहे इनोवेशन हो, रिसर्च डेवलपमेंट हो, या फिर आप कोई भी टेक्नोलॉजी पे बेस्ड नया काम करो, उसमें टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज़ हमें एनहेंस करनी ही होगी, क्योंकि टेक्नोलॉजी इज़ अ टूल जो हमें सपोर्ट कर सकता है खुद से खुद का एक कहते हैं ना सेल्फ रिलायंट, आत्मनिर्भर भारत, भारत बनाने में टेक्नोलॉजी जो है वो हमारा जितना कॉपरेशन कर सकती है उतना कोई और नहीं हो सकता। फिर आ जाओ थर्ड पॉइंट पे। देखो हम मेजर दूसरे मेजर पावर्स के साथ में एंगेज करते हैं तो हम हमारे ऊपर एक चीज़ बोली जाती है। देखो आज तक हमारा क्या रहा है, non alignment. Cold war period में हमने क्या डिसाइड किया था, नॉन अलाइनमेंट। पर उस टाइम की सर्कमस्टांसेस क्या थी कि हम किसी के गुलाम फिर से नहीं बनना चाहते थे, ना तो यूएसएसआर के चंगुल में आना चाहते थे जो अपनी मनमानी करता, ना हम कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अंडर में आना चाहते थे जो कि फिर हमें गुलाम बना सकती थी, जैसे कि हमें दो सौ तीन सौ सालों पहले ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमें बनाया था। तो कुल मिलाकर के हम एक तो नॉन अलाइनमेंट की तरफ चले गए थे, नैम हमने स्टैब्लिश किया था नेहरू नासिर टीटो की लीडरशिप में, अल्टीमेटली नैम स्टैब्लिश होता है। फिर बात हम करते हैं ज़्यादातर स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की, कि अगर हम डेवलप्ड कंट्रीज़ के साथ एंगेज करेंगे तो वो हमें प्रेशराइज करेंगे और फिर हम हमारे खुद के डिसीजन खुद से इंडिपेंडेंटली नहीं ले पाएंगे। जैसे कि हम बार बार बात करते हैं कि एनर्जी सिक्योरिटी सबसे पहली चीज़ होनी चाहिए जिस पर इंडिया को फोकस करने की ज़रूरत है, राइट। तो ऐसे में स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी का मतलब हो गया इंटरनेशनली कोई भी डिसीजन लेना हो कि हमें तेल किससे खरीदना है किससे नहीं करना, हमें इंटरनेशनल टाइज में किसके साथ एंगेज करना है किससे नहीं करना, हमें डिफेंस इक्विपमेंट रशिया से खरीदने कि नहीं खरीदने। पर एक डर तो लगा ही रहता ना, डर भी नहीं लगा रहता तो कम से कम चैलेंज तो है हमेशा कि भाई कार्ड्स हमें कहीं डाल ना दे। वो तो ठीक है कि यूएसए इंडिया को एक पोटेंशियल एक तरीके से अपनी तरफ से यूएसए और इंडिया के दोनों के इंटरेस्ट जो है वो एक तरीके से अलाइन कर रहे हैं चाइना के पॉइंट पे आकर के, तब जाके इनकी एंगेजमेंट प्रॉपर देखने को मिल रही है। पर ओवरऑल अगर देखा जाए तो हमारे सामने ये एक चैलेंज तो रहता ही है ना कि भाई ईरान से तुम तेल नहीं खरीदो खरीदोगे, रशिया से तुम तेल नहीं खरीदोगे। वो तो ठीक है कि हमारा अभी एक तो क्या है, गवर्नमेंट बड़ी स्टेबल है। गवर्नमेंट स्टेबिलिटी के पीछे का कारण क्या आपको पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ पर क्लियर कट मेजोरिटी है एक पॉलिटिकल पार्टी को, इसकी वजह से वो स्टर्न कहते हैं ना, स्टबर्न है, अपनी पोजीशन को लेकर के एकदम क्लियर है। अगर यहीं पर ये कोalition गवर्नमेंट होती तो बहुत मुश्किल हो सकती थी, ठीक है। और दूसरा पॉलिटिकल विल तो होती है ही, उसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी हम बनना चाहते हैं तो देखो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी तो आज के टाइम पर होना ज़रूरी भी है। पर एक चीज़ ज़रूरी है, देखो हम स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी या दूसरी तरफ हम बैलेंस ऑफ पावर, ये दो चीज़ों का नाम लेकर के हम बड़ी पावर्स के साथ एंगेज ना करें, ये ठीक नहीं होगा। कारण कि आज इंडिया अपने खुद के डिसीजन इंडिपेंडेंटली लेता है। जैसे रशिया से हमने तेल खरीदा, चाहे कितना ही वेस्टर्न सोसाइटी ने कितना ही प्रेशर बनाया हो, कोई फ़र्क नहीं है। इसके अलावा दूसरी हम बैलेंस ऑफ पावर की बात करें तो चाइना आज अगर हमारे ऊपर दबाव बनाने की कोशिश करे किसी भी तरीके से, जो कि करता रहता है, तो उस परिस्थिति में यूएसए और जो यूरोप है वो एक कहीं ना कहीं लाइक माइंडेडनेस में कहीं ना कहीं कॉपरेशन में आ जाते हैं। इंडो पैसिफिक रीजन में जैसे क्वाड की बात करें और अगर वेस्टर्न एशिया की बात करें तो आई टू you to है, उसमें इंडिया साथ साथ में एंगेज कर रहा है यूएसए को, और नेटो के साथ में एंगेजमेंट 2019 में हमने अपनी तरफ से ऑफिशियली की थी। तो कुल मिलाकर के हम हमें ये चीज़ समझनी होगी कि कैसे हम हमारे इंटरेस्ट के लिए फुल काम कर सकते हैं। हमें नेशनल इंटरेस्ट को अपहेल्ड करते हुए काम करना है। आप खुद देखो यूक्रेन के टाइम पे इंडिया ने क्या किया है, एकदम बिल कितना ही एक्सटर्नल प्रेशर आया हो, बिल्कुल बैलेंस, एकदम न्यूट्रल स्टैंड कि भाई बात ऐसी है, क्रिटिसाइज तो हम करेंगे नहीं रशिया को, और दूसरी चीज़ वॉर रुकना चाहिए, वॉर एकदम गलत चीज़ है क्योंकि हम शांतिप्रिय देश हैं, हम बिल्कुल भी वॉर को सपोर्ट नहीं करते। तो ये चीज़ हमने अपनी तरफ से, चाहे एक्सटर्नल प्रेशर कितना ही आया हो, इवन आप खुद देख सकते हो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, वो अपनी रिलीज में इंडियन डिप्लोमेट्स के स्टेटमेंट दिखा रहे हैं। जैसे एस जयशंकर जी का वो वीडियो दिखाया था उन्होंने कल परसों, मैंने भी देखा था, आपने भी देखा होगा कि किस तरीके से वहाँ पर ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान में फॉरेन पॉलिसी एक्सटर्नल प्रेशर पे बनती है, जबकि इंडिया बिल्कुल ऑटोनॉमस अपने तरीके से काम करता है। तो आज हम तीन ट्रिलियन की इकोनॉमी है तभी इतना कुछ न्यूट्रली इंडिपेंडेंटली काम करते हैं, तो कल को ना तो हम और बड़ी इकोनॉमी बनेंगे, तो इसमें डरने की बात हमें रखनी चाहिए दिमाग में। तो ऐसे में हमें डेवलप्ड सोसाइटी बनना है ना, तो इसका मतलब केवल जियो पॉलिटिक्स में या बैलेंस ऑफ पावर के लिए नहीं बनना है कि हाँ जी कल को ना कोई इंटरनेशनल डिसीजन हो तो उसमें आई मीन मतलब जो आसपास का जो मुद्दा है जहाँ पर बॉर्डर डिस्प्यूट आ रहे हैं वो हमारे ऊपर कोई अटैक करे तो दस बार सोचे, इसके लिए हम इकोनॉमी नहीं बन रहे हैं वर्ल्ड में। आज वर्ल्ड में जितने भी इंपॉर्टेंट डिसीजन है किसी भी चीज़ से रिलेटेड ले लो, चाहे आज आप क्लाइमेट इकोनॉमिक ऑर्डर से ले लो, क्लाइमेट चेंज का जो मुद्दा है उसके, पेंडेमिक से रिलेटेड मुद्दा है, हर चीज़ में इंडिया का बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा है। हर चीज़ में इंडिया अपना एक इंपॉर्टेंट रोल देखता है। केवल हम बॉर्डर डिस्प्यूट्स को सॉर्ट आउट करने के लिए या बॉर्डर पे कोई हमें आंखें ना दिखाए या फिर कोई दिखाए तो हमारे पास में इतने ताकतवर लोग हों कि उसको हम जवाब दे दें, यहीं तक हमारी सीमित नहीं रहेगी हमारी पावर। हम चाहते हैं एक मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर हो जिसमें इंडिया का अपना खुद का से रहे, चाहे वो technical revolution point of view से देखें, चाहे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 की बात कर लो, राइट, जिसमें इंटरनेट ऑफ थिंग्स की हम बात कर लेते हैं, ठीक है, जो भी चीज़ें आ रही हैं लेटेस्ट, ठीक है, इंटरनेट बेसिस पे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हम बात करते हैं, ये सारी चीज़ें। क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पे इंडिया ने खुद ने कमिट किया है, उल्टा जी ट्वेंटी कंट्रीज में सबसे अच्छा परफॉर्मर इंडिया इकलौता कंट्री है, राइट। ये चीज़ हम ऑलरेडी देख भी चुके हैं एक्सप्लेन पेज पे, बहुत अच्छे से डिटेल में हमने डिस्कस किया। तो कुल मिलाकर के देखो बात ऐसी है कि हिमालयाज़ में आज हमारे पास में बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं, नो डाउट चाइना हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, पाकिस्तान बेशक हमेशा एक नासूर बन के ही हमारे लिए, हमारे साथ चलता आ रहा है। और वही बात अटल जी वाली बात कि सब बदल, सब बदला जा सकता है पर पड़ोसी नहीं बदला जा सकता। तो पड़ोसी तो जैसा है वैसा झेलना पड़ेगा, कोशिशें कर सकते हैं अच्छा करने के लिए, पर हमें तैयार रहना होगा कि पाकिस्तान कभी भी कुछ भी कर सकता है। जैसे कि रिसेंट दो टेररिस्ट अटैक हुए जिसकी वजह से हमारे डिफेंस पर्सनल्स का की डेथ हो गई, वो शहीद हो गए वहाँ पर जम्मू कश्मीर में। तो वो चीज़ें हमें कहीं ना कहीं समझनी होगी। तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आज के टाइम पर जो हम चल रहे हैं, जैसी परिस्थितियों से हम निकले थे 1990 में, क्या थी इकोनॉमिक्स, एलपीजी एलपीजी पॉलिसी हमें अडॉप्ट करनी पड़ी थी, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हमारे यहाँ पर आ गया था, पर वहाँ पर हमने कोई क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग नहीं रखी थी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर मजबूरियाँ थी। हम एक तो होता है सोचा समझा हुआ, देखो चाइना ने एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट की थी या फिर अपनी जो ओपन डोर पॉलिसी अडॉप्ट की थी चाइना ने, वो बहुत सोच समझ करके की थी। हमने दबाव में आकर के की थी कि नहीं करेंगे तो इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी। जैसे आज पाकिस्तान का हाल है, श्रीलंका का हाल है, ऐसा ही कुछ हाल हमारी इकोनॉमी का था 1990 के टाइम पे, तब जाकर के हमने एलपीजी अडॉप्ट की थी। तो ऐसे में वो हड़बड़ी में जब काम किया हुआ है ना, तो देखो जल्दी का काम तो शैतान का ही होता है, काम इतना आउटकम हमें दे नहीं पाया जितना तीस साल में वो दे सकता था। पर हाँ, फिर भी हम कह सकते हैं कि इकोनॉमिकली हम बहुत हद तक आगे बढ़ रहे हैं। आज यूएन देखो, जी ट्वेंटी देखो, डब्ल्यूटीओ देखो, हर एक प्लेटफॉर्म पे इंडिया अपने लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ एंगेज करता है और करना चाहिए। तब जाकर के अपनी खुद की जो विल है वो हम इम्पोज कर सकते हैं या फिर हम समझा सकते हैं कि भाई हम क्या बोलते हैं, क्या चाहते हैं। तो डेवलप्ड नेशन हो, मेजर पावर के तौर पे हम बनाएं अपने देश को, तो ये सारे सिद्धांत हैं जो डिप्लोमेटिकली हमें इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे सोच समझ करके इम्प्लीमेंट करने होंगे। तो ये था आर्टिकल सी राजा मोहन जी के द्वारा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है सर अरबिंदो घोष। ठीक है, अरबिंदो घोष जी की जो वन फिफ्टियथ Birth Anniversary है वो भी मोर और लेस आप देखो इंपॉर्टेंट हमारे लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मोर और लेस क्यों बोल रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। तो कुल मिलाकर के विश्व गुरु बनाने का जो आइडिया था वो अरबिंदो घोष ने अपनी तरफ से पहले ही दे दिया था। तो कुल मिलाकर के 150वीं बर्थ एनिवर्सरी पे इनके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। वैसे इस पर्टिकुलर आर्टिकल में तो इतने डिटेल नहीं मिलेगी हमें जो कि एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो, पर हाँ हमें इनकी जीवनी के बारे में पता पड़ेगा, वो हमारे लिए जानना ज़रूरी है। दूसरी चीज़, एथिक्स का जो पेपर है हमारे जीएस पेपर 4, उसमें जो इंपॉर्टेंट, जो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनके द्वारा दी हुई टीचिंग्स जिनका हम यूज़ कर सकते हैं एथिक्स आंसर राइटिंग में, जो कि हमारे लाइफ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार अरविंदो घोष जी से रिलेटेड जो कंटेंट है वो आप रिवाइज कर लोगे जीएस पेपर 4 में, ठीक है। खैर ये अपनी तरफ से अरविंदो घोष जो है वो रेलेवेंट है जीएस पेपर 1 में भी, ठीक है ना, जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनके पॉइंट ऑफ व्यू से। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो 150वीं वर्षगांठ है अरविंदो घोष जी की, जिस टाइम पर हम 75वीं बर्थ एनिवर्सरी ऑब्जर्व कर रहे हैं, I mean seventy six independence day हमने ऑब्जर्व कर लिया है। तो कुल मिलाकर के सर अरबिंदो घोष को भी हम याद करेंगे, हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि इनका जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में जितना कंट्रीब्यूशन था वो हम बिल्कुल कंसिडर करें, बहुत ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, इनकी टीचिंग्स जो हैं आज भी रेलेवेंट है हमारे लिए, जो मैंने आपको बता दी कि पढ़ लेना इनके बारे में। अब देखो इनकी जीवनी जानते हैं। 1872 में इनका जन्म होता है। ठीक है, इनके पिताजी एंग्लोफाइल थे। एंग्लोफाइल का मतलब होता है इंग्लिश या इंग्लिश कल्चर या इंग्लैंड के लिए प्यार रखते थे मन में, एंग्लोफाइल। ठीक है, तो इसके बेसिस पे इन्होंने अपने दो दो बेटों को पढ़ने के लिए भेज, तीन बेटे थे हाँ इनके, ठीक है, तीन बेटों को भेज दिया इंग्लिश एजुकेशन के लिए और चले गए इंग्लैंड में। और अरबिंदो ने वहाँ पर क्लासिकल ट्रिपोज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर ली वहाँ पर, और इंडियन सिविल सर्विसेज ज्वाइन करने के लिए बिल्कुल रेडी थे। हाँ, बस ये था कि एक बार हॉर्स राइडिंग टेस्ट होता है तो उसमें थोड़ा सा फेल हो जाते हैं, तो पर फिर भी अल्टीमेटली जब ये इंडिया आते हैं तो बड़ौदा में फिर इनको ब्यूरोक्रेट के तौर पे ज्वाइन करा दिया जाता है। ठीक है, यूके की अगर बात करें तो वहाँ पर अपनी एजुकेशन लेने के बाद में इनका दिमाग थोड़ा सा फ्रांस की तरफ चला गया। ठीक है, ये थे फ्रैंकोफाइल, पिताजी तो थे एंग्लोफाइल। एंग्लोफाइल का मतलब होता है कि इंग्लैंड के लिए प्यार हो, फ्रैंकोफाइल का मतलब फ्रांस के लिए प्यार हो। तो इस तरीके से इन्होंने फ्रांस के लिए प्यार पाला। फ्रेंच इनकी बड़ी शानदार थी और फ्रेंच जो लव था उसी के चलते आप आगे देखोगे पौंडीचेरी में ये रहे थे अपनी अंतिम समय तक, अपनी ज़्यादातर ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा आप देखोगे कि वहीं पे पौंडीचेरी जो कि फ्रेंच कॉलोनी ही थी इंडिया में, वहाँ पर स्पेंड किया था। 1893, 14 साल की एग्जाइल के बाद में जब ये इंडिया आते हैं तो बड़ौदा स्टेट में ये फर्स्ट ब्यूरोक्रेट के तौर पे ज्वाइन कर लेते हैं, फिर प्रोफेसर बन जाते हैं। ठीक है, फ्रेंच लैंग्वेज के, ठीक है, फ्रेंच के बन जाते हैं, बड़ौदा कॉलेज में पढ़ाना शुरू कर दिया इन्होंने। फिर इन्होंने इंडियन लैंग्वेजेस में, इंडियन फिलोसॉफी में और स्क्रिप्चर्स में पढ़ाई लिखाई करके प्रोफेसर बन गए थे। तो पढ़ाई लिखाई करके और, और ज़्यादा एक्सपर्टाइज गेन की इंडियन सिस्टम के बारे में। फिर इन्हों इनकी बात करो तो ये अपने आप में बहुत ही गजब के राष्ट्रवादी थे। इन्होंने बॉम्बे बेस्ड जर्नल जिसका नाम था इंदु प्रकाश, उसमें ब्रिटिश पॉलिसीज़ को और जो कांग्रेसमैन थे उनको सीधा स्ट्राइक किया करते थे। पता क्या बोलते थे ये? ब्रिटिश रूल को the prophet of Indian nationalism के पॉइंट, एक मतलब एक तरीके से ब्रिटिश रूल जो था वो तो इनको क्या बोलते थे, प्रॉफिट ऑफ इंडियन नेशनलिज्म, कि भारत में राष्ट्रवाद की भावना जगाने में सबसे इंपॉर्टेंट जो कंट्रीब्यूशन किसी ने दिया है तो वो अरबिंदो घोष ने दिया है। 1893 की बात करें तो 22 साल पहले ही गांधी जी के आने, गांधी जी आए 1915 में साउथ अफ्रीका से, तो उसके 22 साल पहले ही अरबिंदो घोष ने 1893 में अपने कांग्रेसमैन लीडर्स को, जो एलिट क्लास थे, उनको क्या कहा था कि प्रोलेटरेट को आप आगे लाओ। प्रोलेटरेट फ्रेंच वर्ड है, इसका मतलब होता है कॉमन मैन, जो डाउन ट्रोडन सेक्शन है सोसाइटी का, उसको आगे लेकर के आओ। गांधी जी ने तो बाद में आकर के कहा था, अरबिंदो घोष ने पहले ही कह दी थी ये बात।
कि लोग जब साथ आएंगे, मासिस का कंट्रीब्यूशन होगा, पार्टिसिपेशन होगा, तब जाके इंडिपेंडेंस आपको मिलेगी। साथ में क्या कहा, फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रांस से देखो इनका लगाव था, तो फ्रेंच रेवोल्यूशन के बेसिस में इन्होंने क्या कहा, बोला कैसे भी करके हथियार उठाओ, कुछ भी करो, अंग्रेजों को भगाओ यहाँ से। ये जो आप रिक्वेस्ट करते हो ना, क्योंकि उस टाइम पर क्या था, मॉडरेट्स का रूल था, मॉडरेट्स का डोमिनेंस था, था कांग्रेस में, तो वो डिमांड करते थे पिटीशन, रेजोल्यूशन, रिक्वेस्ट इन पे। तो बोला पार्लियामेंट्री डायलॉग से कुछ नहीं होगा, रेवोल्यूशन करो सीधा, ठीक है। फिर देखो अरविंदो घोष जो थे, इन्होंने अपनी लिखे लिखावट जो भी थी उसमें बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा हुआ जो वंदे मातरम जो था उसको अपनी तरफ से बहुत हद तक एक्सपेंड किया और उसमें नेशनहुड में मदर इंडिया का कॉन्सेप्ट दिया इन्होंने, ठीक है, जो कि फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत हद तक भारत माता की जय, आज भी आप देखते हो पेट्रियोटिज्म जब आता है तो भारत माता की जय तो लगती है, तो वो आइडिया यहीं से आया हुआ है, तभी तो बोला ना prophet of Indian Indian national struggle, right. इसके आगे अगर देखा जाए पॉलिटिकल डिस्कोर्स में तो इनका देखो कंट्रीब्यूशन स्पिरिचुअल नेशनलिज्म में भी था, क्योंकि इन्होंने इंडियन फिलोसॉफी अच्छे से पढ़ ली थी, तो इन्होंने अपनी तरफ से हर तरीके से सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम किया, चाहे फिर वो अंग्रेजों से छूट हो, फ्री करवाना हो इंडिया को, दूसरा एजुकेशन को प्रोपोगेट करना हो, गरीबों के फेवर की बात करनी हो, वो सारी चीज़ें, क्योंकि मासेस का पार्टिसिपेशन की बात करती थी ना उन्होंने। तो इन्होंने क्या कहा कि अपनी तरफ से हमें कैसे भी करके ह्यूमैनिटी को प्रमोट करने की ज़रूरत है। इंडिया को विश्वगुरु बनाने के लिए इन्होंने अपनी तरफ से आइडिया प्रोपाउंड कर दिया था कि वाकई में हमें इंडिया को एक विश्वगुरु के तौर पे आगे बढ़ाना चाहिए, ठीक है। इंडिया जो है वो अरविंदो घोष के आर्ग्यूमेंट को लेकर के ही आगे बढ़ता है फिर, ठीक है। फिर आप देखो चाहे अल्जीरियन रेवोल्यूशन की बात करो, अब अल्जीरियन रेवोल्यूशनरी, ठीक है, फ्रेंटिस फेनॉन जो, जो कि आप देख सकते हो, पैक्स ब्रिटानिका, इन्होंने अपनी तरफ से अरविंदो घोष से बहुत सारी चीज़ें लर्न की थी, वो अप्लाई की। कुल मिलाकर के बात क्या आ रही है, ह्यूमैनिटी को प्रमोट करो, वही एथिक्स वाली वैल्यूज़ आप डाल दो यहाँ पे। कुल मिलाकर के इंडिया को इंडिपेंडेंट कराओ ब्रिटिश राज से, और वो भी इंडिपेंडेंस का मतलब यही नहीं कि केवल ब्रिटिश राज को ख़त्म करो, नो, ब्रिटिश पॉलिसीज़ को भी ख़त्म करने की ज़रूरत थी, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा एट्रोसियस थी। फिर 1905 में आपको पता है बंगाल का पार्टीशन होता है, तब जाकर के इन्होंने सबसे पहले तो अपनी नौकरी छोड़ी और नेशनलिस्ट मूवमेंट में उतर गए खुले, ठीक है। वंदे मातरम जो था इसको प्रोपोगेट किया पूरे इंडिया में। इसके अलावा अरबिंदो घोष ने अपनी तरफ से बहुत सारे ऐसे एक्शन लिए जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सेडिशियस कंसिडर किए, तो ऐसे में इनको 3 बार अरेस्ट किया जाता है, 2 बार तो रा-, राष्ट्रद्रोह के नाम पे और एक था कि भाई इन्होंने लड़ाई छेड़ने की बात कर दी। फिर आप देखो कि उस टाइम पर उस टाइम के उस टाइम पर इनको ऑफेंडर कंसिडर किया जाता था, क्योंकि रेवोल्यूशनरी बातें करते थे ये, तो इस चक्कर में आज के टाइम पर अगर देखें तो इन्हीं की वैल्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। जब इनको जेल में रखा गया 6 महीने तक, तो इन्होंने वहाँ पर योगा से संबंधित अपनी एजुकेशन एक्सपेंड की, वहाँ पता पड़ा, और कई बार इनको एग्जाइल में भेजा गया था, अंडमान में काला पानी की सज़ा वो हो गई थी। फिर इन्होंने अल्टीमेटली कहाँ पर चले गए वो? क्योंकि फ्रैंकोफाइल तो थे ही ना, रिफ्यूज़ ले लिया इन्होंने पौंडीचेरी में, और वहाँ जा कर के अपनी जो पढ़ाई लिखाई अपनी बची हुई ज़िंदगी थी वो वो कंटिन्यू की। फिर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ से बात करें, वो थोड़ा सा अब इन्होंने दूर कर लिया था, स्पिरिचुअलिटी के पास चले गए थे, फिलोसॉफी ज़्यादा करने लग गए थे। और वहाँ पर एक फ्रेंच वुमेन थी मीरा अल्फासा, उनको अपनी मदर के तौर पे द मदर का टैग दिया उन्होंने, और इंटीग्रल योगा का एक कॉन्सेप्ट तैयार किया। किसने? अरबिंदो घोष ने और साथ में मीरा अल्फासा ने, दोनों ने मिलकर के अपनी तरफ से। और आप देखो ये फ्रेंच सिटीजन थी, पर इन्होंने अपनी तरफ से लगातार काम किया पौंडीचेरी में। ओके, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर एक अपॉर्चुनिटी आई थी कि हाँ जी हमें वाकई में आ, हरा देना चाहिए, मतलब ब्रिटिशर्स को भगा देना चाहिए यहाँ से, पूरा मौका आया था, हम पढ़ते हैं मॉडर्न हिस्ट्री में। पर अरबिंदो घोष ने क्या कहा था वहाँ पर कि हिटलर का हारना ज़रूरी है क्योंकि अलाइज का कॉज इंपॉर्टेंट है। यही बात गांधी ने कही थी, क्योंकि अलाइज जो हैं वो कहीं ना कहीं डेमोक्रेटिक सिस्टम की बात करें, हिटलर एक डेस्पोटिक सिस्टम लाना चाह रहा है, बोलो उसका ख़त्म होना ज़रूरी है। और यही बात अरबिंदो घोष ने भी अपनी तरफ से प्रपाउंड की थी, एक्सपेंड की थी अपनी तरफ से। फिर 1943 में इनको देखो नोबेल प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया जाता है लिटरेचर में, और फिर 1950 में नोबेल पीस प्राइज़ के लिए भी इनका नाम नॉमिनेट होता है। वो बात अलग है, मिलता नहीं है, पर फिर भी नॉमिनेशन के लिए जाना। पर वही चीज़ है कि anti colonial movement, cultural civilizational superiority, उसको लेकर के आना, मतलब एक तरफ तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो कि मटीरियल स्ट्रेंथ पे चलता है, कंज्यूमरिज्म पे, जबकि हमारी सोसाइटी है स्पिरिचुअलिज्म पे कि आप अगर आत्मा में सही हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से अच्छी ज़िंदगी जी के जा सकते हो। तो कुल मिलाकर के इन्होंने अपनी तरफ से इंडियन स्पिरिचुअलिज्म को बहुत हद तक एक्सपेंड किया, ठीक है। तो यूरोपियंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में भी इन्होंने कोई कमी नहीं छोड़ी, ठीक है। देखो स्वामी विवेकानंद को फॉलो करने वाली लेडी थी सिस्टर निवेदिता, महात्मा गांधी को फॉलो करने वाली लेडी थी मीराबेन। तो कुल मिलाकर के बात ये बोली जा रही है कि गांधी जी की डेथ के बाद में, स्वामी विवेकानंद जी की डेथ के बाद में सिस्टर निवेदिता और मीराबेन रिस्पेक्टिवली दोनों क्राइसिस में चली गई थी, दो, दोनों बहुत मुश्किल में चली गए थे। जबकि अल्फासा, जिसको द मदर का टैग दिया था, ठीक है, अरविंदो घोष जी ने, तो अरविंदो घोष जी की डेथ के बाद में डिवाइन मदर का जो टैग मिला हुआ था अल्फासा को, जो शक्ति के तौर पे देखा गया था, वो चीज़ उनको लगातार कंटिन्यू करने में प्रॉब्लम नहीं आई। कुल मिलाकर के ये एक कहते ना कि फीमेल को लीडर बना करके फिर आगे बढ़ने वाले थे। वैल्यू सिस्टम में देखो आप डिफरेंस, गांधी जी विवेकानंद जी खुद आगे बढ़ते, आगे बढ़े और उनके फॉलोअर्स में विमेन थी, ठीक है। और यहाँ पर विमेन को पहले आगे बढ़ाया कि हाँ आप मेरे से ऊपर हो, आप मेरी माता के समान हो और फिर मैं आपको फॉलो करता हूँ। तो आप वैल्यू सिस्टम देखो इनका, ठीक है, जेंडर जस्टिस के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये कोट कर सकते हो ये चीज़ें, ठीक है। फिर अरबिंदो घोष की जब 1950 में डेथ होती है तो उसके बावजूद भी आप देखो कि अपनी तरफ से लगातार पूरी एक सपोर्ट रहता है कि हाँ जी माता का टैग मिला हुआ था उनको अल्फेसो को, ठीक है। फिर उन्होंने अपनी तरफ से ऑरोविले करके एक अलग से ही टाउन स्टैब्लिश किया जहाँ पर universal value, cosmopolitan society, internationalism, इन चीज़ों पर बेस्ड वो टाउनशिप है, ठीक है। कभी मौका मिले तो जाके आना, अच्छी जगह है ये। फिर आ जाओ अरबिंदो की लाइफ की बात करें तो टीचिंग हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एथिक्स में आज भी हम पढ़ते हैं, पर जो वैल्यू आज हम विश्व गुरु के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, जो स्पिरिचुअल गाइड के तौर पे इंडियन वैल्यूज़ काम कर सकती है पूरी दुनिया के लिए, वो चीज़ें कहीं ना कहीं अरबिंदो घोष ने अपनी तरफ से हाईलाइट पहले ही कर दी थी। तो कुल मिलाकर के ये चीज़ें थी अरबिंदो घोष जी से रिलेटेड, ठीक है। फिर लास्ट में एक आर्टिकल और है, ठीक है, डीएमके की लीडर है कानीमोजी, ठीक है, कानीमोजी करुणानिधि के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल, उसमें दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। बोला हम 75 साल के हो चुके हैं, ठीक है, तो हमें दो चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। एक तो बोला उन्होंने इकोनॉमिक, अ, इंक्लूजन और दूसरा उन्होंने बोला जेंडर जस्टिस। वो हम दो पॉइंट हाईलाइट कर लेते हैं। देखो यहाँ पर बोला टॉप 10 जो हमारी पॉपुलेशन है, पै-, पैसे के हिसाब से देख रहे हैं, उनके पास में कंट्री की टोटल वेल्थ का 64.6% है, जबकि बॉटम 50% जो है उनके पास में ओनली 5.9% है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ इनइक्वल नहीं होनी चाहिए, इंक्लूसिविटी आनी चाहिए, असिमेट्री, एसिमेट्री ना रह करके सिमेट्रिकल मैनर में हम ग्रोथ करें तो वो हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है। और एक पॉइंट यहाँ पर बोल रही है L G B T Q community के लिए, ये देखो कि ट्रू सेंस में अगर हम फ्रीडम चाहते हैं कि एक इंडिविजुअल लेवल पे फ्रीडम हो तो वो मिल सकती है जब हम अधिकारों को और विशेष अधिकारों को सही तरीके से सबके बीच में प्रॉपर मैनर में डिवाइड करें, उन सबको कंट्रीब्यूशन का मौका मिले। तो ऐसे में L G B T Q plus community को सपोर्ट देने की ज़रूरत है, जो कि सबसे ज़्यादा ओप्रेस्ड सेक्शन ऑफ सोसाइटी है, मतलब सोसाइटी में सबसे ज़्यादा परेशानी में गुजरने वाला सेक्शन है। तो ये दो पॉइंट और आते हैं, बोले ये चीज़ें भी हमें डोमेस्टिकली करने की ज़रूरत है, ये ऐड आप कर सकते हो, ठीक है। तो डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much. आज थोड़ा लेंदी हो गया, कारण कि हाईलाइट नहीं कर पाया था, हाईलाइट नहीं करने की वजह से टू द पॉइंट बताने में थोड़ा टाइम लगता है। बाकी एडिशनल चीज़ें भी आपको खैर मिली हैं। Thank you.